नमस्कार, ये आकाशवाणी है। अभी आप सानू शर्मा से समाचार सुनेंगे। पहले मुख्य समाचार। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने हमारा संविधान हमारा सम्मान अभियान का शुभारंभ किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज नई दिल्ली में गणतंत्र दिवस परेड में शामिल झांकी कलाकारों, राष्ट्रीय कैडेट कोर कैडेटों, राष्ट्रीय स्वयं सेवा योजना स्वयंसेवकों से मुलाकात करेंगे। देश आज राष्ट्रीय बालिका दिवस मना रहा है। प्रधानमंत्री ने बालिकाओं की अदम्य भावना और उपलब्धियों की सराहना की। भारतीय टेनिस खिलाड़ी रोहन बोपन्ना डबल्स की शीर्ष वरीयता हासिल करने वाले सबसे उम्रदराज खिलाड़ी बने। अब समाचार विस्तार से। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने भारत के गणतंत्र के रूप में पचहत्तर वर्ष पूरे होने के उपलक्ष्य में आज नई दिल्ली में हमारा संविधान हमारा सम्मान अभियान का शुभारंभ किया। श्री धनखड़ ने इस अवसर पर कहा कि राष्ट्र उन नायकों को याद कर रहा है जिन्हें भुला दिया गया है। उपराष्ट्रपति ने कहा कि देशवासियों ने देश को नए रूप से देखा है। उन्होंने कहा कि भारत दुनिया की पांचवीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन गया है और जल्द ही तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगा। उन्होंने कहा कि समूचा विश्व भारत की ओर देख रहा है। श्री धनखड़ ने कहा कि देश के लोग बहुत प्रतिभाशाली हैं और उनके लिए कुछ भी असंभव नहीं है। इस मौके पर कानूनी सेवा का दायरा पंक्ति में खड़े अंतिम व्यक्ति तक पहुंचाने के उद्देश्य से महत्वपूर्ण पहल न्याय सेतु भी शुरू की गई। इसमें सबको न्याय, हर घर नाट्य, नव भारत नव संकल्प और विधि जागृति अभियान जैसे थीम शामिल की गई है। विधि मंत्री अर्जुन राम मेघवाल ने कहा कि आज के अभियान का मुख्य उद्देश्य सभी नागरिकों तक न्याय की पहुंच को बढ़ाना है। उन्होंने कहा कि संविधान में सभी समस्याओं का समाधान है। उन्होंने कहा कि संविधान के आधार पर ही तीन तलाक जैसे सामाजिक कुप्रथाओं को समाप्त किया गया है और अनुच्छेद तीन सौ सत्तर को निरस्त कर दिया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज नई दिल्ली में अपने निवास में गणतंत्र दिवस की झांकियों के कलाकारों, राष्ट्रीय कैडेट कोर के कैडेटों और राष्ट्रीय सेवा योजना के स्वयंसेवकों से मुलाकात करेंगे। वे गणतंत्र दिवस समारोह के लिए पच्चीस देशों से आए युवा आदान प्रदान कार्यक्रम के कैडेट्स और जनजातीय समुदाय के अतिथियों से भी मिलेंगे। इस वर्ष गणतंत्र दिवस कार्यक्रम महिलाओं पर केंद्रित हो, होगा और इसका विषय विकसित भारत होगा।
नई दिल्ली में कर्तव्य पथ पर गणतंत्र दिवस की परेड में छब्बीस झांकियां भाग लेंगी। इनमें से सोलह झांकियां राज्यों और केंद्रशासित प्रदेशों की और दस झांकियां विभिन्न मंत्रालय, विभागों और संगठनों की होंगी। जिन राज्यों और केंद्रशासित प्रदेशों की झांकियां कर्तव्य पथ पर निकलेंगी उनमें अरुणाचल प्रदेश, हरियाणा, मणिपुर, मध्य प्रदेश, ओडिशा, छत्तीसगढ़, राजस्थान, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, लद्दाख, तमिलनाडु, गुजरात, मेघालय, झारखंड, उत्तर प्रदेश और तेलंगाना शामिल हैं। गणतंत्र दिवस परेड की सभी तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। थल सेना, नौसेना और वायुसेना की टुकड़ियां कर्तव्य पथ पर मोर्चा मार्च करने के लिए तैयार हैं। हमारे संवाददाता ने बताया कि इस बार परेड विकसित भारत, नारी शक्ति और आत्मनिर्भरता पर केंद्रित होगी। कृषि मंत्रालय ने परेड देखने के लिए डेढ़ हजार से अधिक किसानों को आमंत्रित किया है। चौबीस राज्यों और दो केंद्रशासित प्रदेशों के लगभग ढाई सौ प्राथमिक कृषि ऋण समिति के अध्यक्ष दंपति भी गणतंत्र परेड समारोह में शामिल होंगे। फ्रांस के राष्ट्रपति इमानुएल मैक्रों इस साल के गणतंत्र दिवस परेड समारोह में मुख्य अतिथि होंगे। परेड में फ्रांस के पंचानवे सदस्यों का दल हिस्सा लेगा। विकसित भारत और भारत लोकतंत्र की मातृका भावना के साथ पचहत्तरवीं गणतंत्र दिवस परेड महिला नेतृत्व पर केंद्रित होगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज राष्ट्रीय बालिका दिवस पर बालिकाओं के अदम्य साहस और उपलब्धियों को नमन किया है। सोशल मीडिया पर एक पोस्ट में श्री मोदी ने कहा कि बालिकाओं ने हर क्षेत्र में अपनी क्षमताओं से अलग पहचान बनाई है। उन्होंने कहा कि प्रत्येक बालिका चेंज मेकर है जो राष्ट्र और समाज को बेहतर बनाती है। श्री मोदी ने कहा कि पिछले एक दशक से सरकार ऐसे राष्ट्र के निर्माण का प्रयास कर रही है जहां हर बालिका को सीखने, आगे बढ़ने और प्रगति करने का मौका मिले। राष्ट्रीय बालिका दिवस हर साल चौबीस जनवरी को मनाया जाता है जिसका उद्देश्य लड़कियों को सहायता और अधिक अवसर प्रदान करना है। इसका मूल उद्देश्य बालिकाओं की शिक्षा, उनके अधिकारों, स्वास्थ्य और पोषण के महत्व पर जागरूकता बढ़ाना है। रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन इस वर्ष गणतंत्र दिवस परेड में विभिन्न महत्वपूर्ण प्रणालियों और प्रौद्योगिकियों को प्रदर्शित करेगा। इस बार डीआरडीओ की झांकी भूमि, वायु, समुद्र, साइबर क्षेत्र और अंतरिक्ष सहित सभी पांचों आयामों में राष्ट्र को सुरक्षा प्रदान कर रही नारी शक्ति के थीम पर आधारित होगी। इस झांकी की टुकड़ी की कमान वैज्ञानिक सुनीता देवी जेनी संभालेंगी। झांकी में कहीं भी आसा, आसानी से ले जाने योग्य टैंक रोधी निर्देशित प्रक्षेपास्त्र उपग्रह रोधी प्रक्षेपास्त्र और अग्नि पांच प्रक्षेपास्त्र को प्रदर्शित किया जाएगा। इसके अतिरिक्त अत्यंत लघु दूरी की वायु रक्षा प्रणाली नौ सैनिक पोत रोधी प्रक्षेपास्त्र टैंक रोधी निर्देशित प्रक्षेपास्त्र हेलिना त्वरित प्रतिक्रिया वाले सतह से हवा में मार करने वाले प्रक्षेपास्त्र अस्त्रक हल्केन लड़ाकू विमान तेजस इलेक्ट्रॉनिक तरीके से स्क्रीन किए गए व्यूह को पकड़ने वाले सक्रिय रडार उत्तम उन्नत इलेक्ट्रॉनिक युद्धक प्रणाली शक्ति साइबर सुरक्षा प्रणाली कमान नियंत्रण प्रणाली और सेमीकंडक्टर फैब्रिकेशन सुविधा का सभी प्रदर्शन इस झांकी में किया जाएगा। मिशन शक्ति के उपयोग किए गए उपग्रह रोधी प्रक्षेपास्त्र में देश को उपग्रह रोधी प्रक्षेपास्त्र प्रौद्योगिकी और सटीक मारक क्षमता को प्रदर्शित करने के क्षेत्र में बड़ी सफलता मिली है। भारत इस तरह की विशेषताएं और आधुनिक क्षमता वाले हासिल करने वाले चौथे देश है। वहीं अग्नि पांच सतह से सतह पर मार करने वाला ऐसा प्रक्षेपास्त्र है जो अधिकतम सटीकता के साथ लक्ष्य को निशाना बनाने में सक्षम है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उत्तर प्रदेश के स्थापना दिवस पर सभी प्रदेशवासियों को शुभकामनाएं दी है। एक सोशल मीडिया पोस्ट में उन्होंने राज्य को आध्यात्मिकता, ज्ञान और शिक्षा की पवित्र भूमि बताया। उन्होंने कहा कि राज्य ने पिछले सात वर्षों में प्रगति की एक नई कहानी लिखी है। प्रधानमंत्री ने उत्तर प्रदेश की विकास यात्रा में राज्य सरकार के साथ साथ जनता की सक्रिय भागीदारी की सराहना की। उन्होंने विश्वास व्यक्त किया कि भारत को विकसित देश बनाने के संकल्प को पूरा करने में उत्तर प्रदेश अग्रणी भूमिका निभाएगा। उपराष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने भी उत्तर प्रदेश के स्थापना दिवस के अवसर पर राज्य के लोगों को शुभकामनाएं दी है। एक सोशल मीडिया पोस्ट में राष्ट्रपति ने कहा कि देश का यह सबसे अधिक आबादी वाला राज्य भारत की सामाजिक, सांस्कृतिक और आर्थिक प्रगति के अग्रणी भूमिका निभा रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सामाजिक न्याय के प्रतीक महान जन नायक कर्पूरी ठाकुर को भारत रत्न से सम्मानित करने के सरकार के फैसले पर प्रसन्नता व्यक्त की है। कर्पूरी ठाकुर को इस वर्ष जन्मशती मनाई जा रही है। श्री मोदी ने कहा कि यह पिछड़े लोगों के जननायक और सम्मान तथा सशक्तिकरण के अग्रदूत कर्पूरी ठाकुर के प्रयासों का सम्मान है। उन्होंने कहा कि वंचित के उत्थान के लिए उनकी अटूट प्रतिबद्धता और दूरदर्शी नेतृत्व ने भारत के सामाजिक राजनीतिक ढांचे पर एक अमिट छाप छोड़ी है। भारतीय टेनिस खिलाड़ी रोहन बोपन्ना डबल्स की शीर्ष वरीयता हासिल करने वाले सबसे उम्रदराज खिलाड़ी बन गए हैं। तैंतालीस वर्षीय रोहन बोपन्ना और उनके जोड़ीदार मैथ्यू एबडेन ऑस्ट्रेलियन ओपन टेनिस के पुरुष डबल्स के सेमीफाइनल में पहुंच गए हैं। इसी के साथ यह समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।